हेलो क्रेंट स्वागत है आप सबका डूगो की चनल और ब्लॉक्स में फ्रेंट्स आज हम बनाएंगे बहुत ही मज़ेदार से नास्ते की रेसिपी जो खाने में बहुत ही टेस्टी होगी और ये बहुत आसानी से बन भी जाएगी तो चलिए अब हम इसे बनाना सुरू करेंगे लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए होंगे तो प्लीज हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा सबसे पहले हमें लेना होगा सत्तू मैंने यहाँ पे डेर कप के लगभग सत्तू लिया है और अब इसमें मैंने बारीक कटी हुई धेर सारी प्याज भी मिलाई है तीन से चार मैंने प्याज इसमें कटी हुई मिला ली है और यह साथाट कली लसुन बारीक कटे हुई हरी मिर्च तीन से चार और यह मैं मिला रही हूँ मिर्च वले अचार का मसाला ये optional है अगर आपको अच्छे लगते हूँ तो जरूर मिला ये taste बढ़ जाता है यहाँ पर मैंने थोड़ा सा अजवाइन मिलाया थोड़ी से कलोंची जिसे हम मंग्रेल बोलते हैं और ये मैं मिला रही हूँ नमक स्वाथ के अनुसार नमक मिला लेना है और अब इन सब चीजों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे सारी चीजे बढ़ियां से मिक्स कर लेंगे ताकि सब का फ्लेवर अच्छे से आए इसमें हम सर्सो का तेल भी मिला सकते हैं और ये थोड़ा सा पानी अगर बहुत ड्राइ लगे तो छीटे भी पानी का इस पर बार सकते हैं लेकिन मैंने इसमें ना ही पानी और ना ही तेल को मिलाया है इसमें मैं मिलाई हूँ लगभग दो बड़ी चमच नीबू का जूस इससे बहुत ही अच्छा सा खटा पन वाला टेस्ट है चटपटा बनेगा खटा तीखा स्वादिष्ट एकदम हमारा सत्तू का ये फिलिंग तयार हो गया है जब ये अच्छे से बाइंड होने लगे समझे ये तयार है और अब हम आटे की लोई लेंगे और कुछी इस तरीके से सेप देंगे जैसे हम पराठा बनाने के लिए बनाते हैं वैसे ही बना करके इसमें हमने जो सत्तू की फिलिंग तयार की है उसको भर लेंगे और इनको किणालों से दबाते हुए ऐसे गोल गुमाते हुए हम बंद कर देंगे यह देखिए बहुत ही अच्छे से बंद हो जाएगा हलका सा गोल करके हम थोड़ा सा चप्टा कर लेंगे तो यहाँ पर मैंने धीर सारी लिट्टियां बना ली है सत्तू वाली अब मैंने गैस पर पानी को गर्म करने के लिए रखा है दो बड़ी गिलास पानी है इनमें जब उबाल आ जाए तब हमने जो सत्तू वाली लिट्टि वनाई है उसको इसमें डाल देना है जितना एक बार में आसानी से हम इसमें एड़ेस्ट करने उतना ही डाले तो मैंने यहाँ पर एक बैच डाल दिया है पानी में बॉइल करने के लिए अब हम मीडियम फ्लेम पे इनको अच्छे से बॉइल होने देंगे कुछ मिनट के बाद ही अपने आप धीरे धीरे उपर आने लगेंगे तो हम एक फोक या फिर चम्मच की हल्प से इनको इधर उधर पलट के दोनों साइट से अच्छे से बॉइल कर लेंगे इस प्रोसेस में 5-6 मिनट लग जाएंगे लेकिन ये बहुत ही फेमस तरीका है बहुत अच्छे से बहुत जटपट ये बनके तयार हो जाता है तो अब यहां अच्छे से उबाला गया है 90-95% हमारी लिटिया इनमें पक गई है अब इनमें बहुत ही अच्छा सा उबाला गया है तो हम इसे छान करके पानी से अलग कर लेंगे इस तरीके से और एक बरतन में इनको निकाल करके ले लेंगे इनका पानी जब उपर से सूक जाए कुछ इस तरीके से हो जाए तब हम इनको गर्म तेल में चान लेंगे तल लेंगे तो मैंने यहाँ पे कडाही में तेल को गर्म कर लिया है अब हम इसमें एकेक करके उबली होई यह सत्तु वाले लिट्टी डालेंगे ध्यान रहे हमें गैस का फ्लेम यहां मेडियम लो रखना है बहुत हाई फ्लेम पे नहीं डालेंगे तभी हमारी लिट्टियां खस्ता बनेंगी अच्छे से तलेंगी यह नास्ता हम कहीं अगर ट्रेवल कर रहे हैं तो भी ले जा सकते हैं और यह दो दिन तक खराब भी नहीं होता है ध्यान रहे अगर हमें ज्यादा दाइन तक इसे चलाना है तो हम प्याज को भून करके इसमें मिलाएं कच्छी प्याज ना मिलाएं या फिर हम प्याज लस्तन को इसके भी कर सकते हैं तो यहां पे मैंने दीरे से इसे पलटते हुए इदर उदर तीन से चार मिनट पे अच्छे से तर लिया है मीडियम लो फ्लेम पे ये देखिए बहुत ही खस्ता दिख रहे हैं ये गोल्डेन ब्राउन हो गई है तो हम इनको एक एक करके अपकडाही से निकाल लेंगे तो इस प्रकार से आपने देखा कितनी जल्दी और कितनी असानी से ये बनके तयार हो जाती है आप भी इस विदी से जरूर बनाईए और हमारा वीडियो आपको अच्छा लगेगा तो लाइक करना मत भूलिएगा तो यहां पे मैंने दूसरा बैच भी डाल करके इसमें तल ल बैट्टी बनके तयार है ये देखें कितने अच्छे से इन में क्रैक्स आ गये हैं एकडम गोल्डेन ब्राउन होके ये तली हुई है वैसे तो इसे हम भायगन के भरते के साथ खाते हैं बहुत टेस्टी लगते हैं लेकिन हम इसे ऐसे भी खा सकते हैं चाय के साथ भी खा सक अगर ये चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी जरूर करें